दमाइश्टर प्रकास क्लासेस में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आप लोग हमारे साथ जो रोजाना और प्रक्टिस से साब कर रहे हैं जो कि लेक पाल भरती से संबंदित है उसी कड़ी में आज अगला प्रक्टिस से लेकर आये हैं जिसमें सामान ग्यान के 25 परस् कहता है तो मुल्य क्या कहलाता है उस मुल्य को लागत कहते हैं किमत कहते हैं लाभ कहते हैं या हानी कहते हैं आप लोग कमेंट करके कमेंट बाक्स में अपने उत्तर भी देते रहेंगे जो भी उत्तर होगा उसको कमेंट बाक्स में आवस लिखेगा और अंत में जरूर बता जाता है आपजम नमर का सही और अगला परती है बहुल अरतरखयोस्था अगला पॉस्ट अधिक छ। कमिंट करके आप UK on शाय। है तो इसमें भी आपसन नमबर का सही और जाएगा जो कि एक मजदूर बहुल अरतरखम कि सरकार की संघ्य रूप का एक उत्क्रिष्ट उधारण क्या है तो कि इसका जो आप्सन है यूनाइटेड इस्टेट साफ अमेरिका है यूनाइटेड किंगनम है या स्वीड स्वीस बैंक कह सकते हैं या स्वीडन होगा एक मिनिट इसको दिख नहीं रहा है इसमें तो यह स्वीडन ही है ठीक अगला है फ्रांस है कमेंट करके बताईए वो क्या है तो 28 नमबर में आपसन नमबर आपका फर्स्ट सही होगा जो कि यूनाइटेड इस्टेट साफ अमेरिका की सरकार की जो है यह क्या कहते हैं संगे रूप उहीं के उधारन से इसको लिया गया है आपसन फर्स्ट इसका राइज़न सरह होगा नेक्स्ट है अवसादी सहल का सबसे अच्छा ग्यांत उधारन क्या होगा चूना पत्थर गेब्रो मार्बल या ग्रे नाइट कौन सा कमेंट सही है पहला दूसरा तीसरा या चौर्था कमेंट करके आप लोग बताईए इसका काउन साइंसर सही होगा तो इसमें अवसादी सहल का सबसे अच्छा उधारन जो है वह आपसन फ़र्ट सही होगा जो कि चूना पत्थर होगा नेक्स्ट है तीस नंबर में पूछा जा रहा है निमनलखित में इसे उप्योग के बाद किसे पुना चक्रित किया जा सकता है पेट्रोल है प्लाश्टिक है मौम बत्ती है या माचिस किती लिए है चलिए आप लोग फटा फट सही उत्तर देते रहेंगे कमेंट बाक्स में तो इसमें आपसन नंबर भी सही होगा जो कि फलाश्टिक है इसको उप्योग के बाद पुना चक्रित करके बनाया जा सकता है आपसन नंबर भी इसका राइट एंसर होगा नेक्स्ट है रेडियो अक्टिविटी की खोज किसने की थी मैडम क्यूरी पीरे क्यूरी या हिन्री बैक्यूरेल या हिन्री रदर फोर्ट कमेंट करके सही उत्तर बताते रहेंगे तो इसमें आपसन नमबसी बिर्कुल सही होगा जो कि हिंडरी वेक्यूरेल जो है रेडियो एक्टिविटी की खोज को किया था आपसन नमबसी सही होगा इसका नेश्ट है सनी के चारो और की रिंग किसकी बनी होती है जो चलिए देखते हैं किसी इचके बनी होती है जो सनी के सब्सक्राइब भी आपसन नमबर भी इसका राइट एंसर होगा इसी के साथ अगला प्रस्टन है अगले प्रस्टन में आपसन कुछ कटा हुआ है जिसका पहला चलिए देख लेते हैं इसमें एक पाकी दिख नहीं रहा है उसको स्क्रिप करेंगे हम लोग तो भारत में तंबाकू की प्रचुर पैदावार उन छेत्रों में होती है तो कौन सा छेत्र है नीचे आपसन की रोप में आपको दिया गय होती है यह पर थंढंत्व कार परदेश जैसे किस बस्तली श्रुप रफिल यूज़ जहां पर होते हैं ऒहां पर होता लोग स्क्रीप करेंगे 36 तो प्रस्ट ने सही से इस प्रस्ट नहीं दिख रहा है इसलिए इसको स्क्रीप किया जाएगा अगर देखते हैं तो 35 नंबर भी देख लेते हैं इसमें पूशा जा रहा है कि मानसून की सुरुवात में बौई जाने वाली फसल क्या कहलाती है तो र बताना है यह किसान लोग जो करते हैं आफसर नंबर भी वह खरीब की फसल होती है जैसे कि धान हो गया ठीक तो आफसर नंबर भी इसका राइट एंसर होगा नेश्ट है क्या स्टेनलेस्टी श्टिल का संगटक नहीं है ऐलूमीनियम है क्रोमियम है आईरन है निकल कमेंट क कि अब लोग बताइए इसका कौंट साइन्स होगा तो जो इस्टेनलेस्टी स्टिल का संगटक नहीं होता है वह अलूमीनियम होता है आपसन नमबर फस्ट इसका right answer होगा तो नेश्ट की तरफ बढ़ेंगे तो नेश्ट में वातावरण में क्या होता है अजेव तत होता है या जीविय तत होते है या अकसीजन और नाइट्रोजन होता है या अजेव और जीविय तत दोनों होते है तो इसमें अजयो और जीविये तत्र दोनों होते हैं आफसन नमबर डी जो है बेरकुल सही होगा जिसमें पहला दूसरा भी सही है लेकिन दोनों साथ मिलाने के बाद आफसन डी सही हो जाएगा इसका निश्ट है ये दोनों प्रसन भी जो है असपरस्ट नहीं दिख रहा है आफसन इसको भी स्क्रिप्ट किया जाएगा अगला प्रसन देखते हैं चैलिस नंबर पे तो चैलिस नंबर में पूछा जा रहा है कि भूकम की तिवर्ता मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है सीज्मोग्राफ पेरिस्कोप मैनोमीटर या गैलवीनोमीटर तो कमेंट करके आप लोग फटा फटेंसर बताएंगे तो बताएए इसका कौन सा सही होगा तो चैलिस नंबर में जो सही हो जाएगा वो आपका सिश्मोगराफ लगाफ लिखा है समंध गुप्त या चंद गुप्त दोतिये कमेंट करके आप लोग उत्तर को बताएए कौन सा उत्तर सही है प्रिश्व में आफसन नंबर जो सही होगा वो सेकेंड सही हो जाएगा आफसन मतलब भी सही होगा जिसमें हरसोवधन के सासनकाल में युवांग च्यांग नामक चायनीज एक बैक्त था जो भारत आया था ठीक ता आफसन नंबर इसका भी सही होगा नेश्ट है इसको मिलान करना है और कूटनी टाइप के ये परस्ण है जिसमें एक तरफ क्या कहते हैं लोक निर्त लिखा गया है दूसरा तरफ राज लिखा गया है लेकिन इसमें भी जो है आपका क्या गयते हैं एक जो है डी वाला जो है कट गया है तो चलिए पहले तीन को मिलान कर लेते हैं आपसन अपने आप मिल जाएगा तो भारत नाट्यम किस राज का लोक निरित है ये बताना है पहले में तो ये भारत नाट्यम जो लोक निरित्त है ये आपका तमिल नाडू का है इसको दूसरे से मिलान कर देंगे ठीक उसके बाद कथकली कथकली जो है वो आपका केरल का है पाचों इसे मिलान कर देंगे उसके बाद कुचिपुडी आंधर सीमांधर मतलब आंध परदेश ही मानते हैं इसको ठीक तो ये इसका हो गया तो देखिए ये कौन से में मिल रहा है अभी देख लेते हैं लोग तो A का दूसरा तो B में और D में दोनों में हैं तीसरा B वाला B का कुछी पूरी जो अकेरल का है ये B में पाच्वा और चोथे में मिल रहा है तो इसका मतलब पहले भी आपसन जो है सही हो जागा क्योंकि यहां पर तीसरा दिया गया है इसलिए आपसन नमबर भी इसका राइटर सन हो जागा डी गलत हो जागा अगले पर चलेंगे तो अगले में पूछा जा रहा है कि फोटोग्राफी पलेटो में सेंदूलोंक जागा क्योंकि वे प्रकास से आपचित होते हैं आपसन नमबर इसका सही होगा नेश्चेर टेटरा इतायलेट टी एवे द्ट क्या है एक एंटी आक्सिडेंट है एक एंटी नाग योगिक है या इक डिटेक्ट एक या इनमेंसे कोई नहीं है कमिंट करके बताएए इस प्रश्चन का एंसर क्या होगा तो इसमें आप्षान नंबर जो सही होगा वह आपका भी आप्षान सही हो जाएगा यह एक एंटी नौप योगिक होता है आप्षान इसका भी राइट एंसर होगा इसी के साथ अगले प्रेस्ट तो देखा जाए तो अगले प्रेस्ट में पूछा जा रहा ह बैंकिंग वाता वरण में परियोग होने वाले टर्म NPA का पूरा नाम क्या है तो अच्छा इसका एंसर बताना है तो इसमें भी आप्शन जो है आपका सही था और इसमें पूछा जा रहा है कि बैंकिंग वाता वरण में परियोग होने वाले टर्म NPA का पूरा नाम क्या है इ तो इसमें जो है आफसन आपका सी सही होगा गया है नान परफार्मिंग असाइट्स आफसन नंबर सी बिर्कुल सही होगा इसमें लिखा गया है नान परफार्मिंग असाइट्स ठीक तो चलिए इसी के साथ अगला प्रसम दिखा जाए अगले प्रसम में पूछा जा रहा है कि भारतिय संबिधान में निम्नलिखित में से किस मौलिक अधियकार की गारंटी नहीं होती है तो इसमें समानता का अधिकार पहला आप्षन पढ़ देते हैं अपना आप्षन को जिसमें लिखा गया है समानता का अधिकार दूसरा है सोतंतरता का अधिकार तीसरा संपत्ती का अधिकार और चोथा सोसन के बिद्धो अधिकार तो इसमें जो मौलिक अधिकार की गारंटी नहीं रखता है वो आपका आप्थन नंबर जो सही है वो सी सही हो जाएगा जो कि संपत्ति का अधिकार है इसको अब जो है हटा करके मौलिक अधिकार से जो है इसको कानूनी अधिकार बना दिया गया है आप्थन नंबर सी इसका राइट एंसर होगा, नेश्ट है 47 में, किस वैसराय के सासन के दोरान भारत सरकार इस्ट इंडिया कमपनी के हाथों से अस्थानांतरित करके ब्रिटिस क्राउन को सौंप दी गई है, तो फर्स्ट आप्सन जिसमें दिया गया है, लाड कैनिंग, सेकेंड है, सरजान लारेंस, थाइड है, लाड एंजिन, और डी आप्सन में लिखा गया है, लाड मियो, कमेंट करके आप लोग बताएए कौन सा अंसर इसका सही होगा, के लिए थोड़ा बड़ा कर देते हैं, जिससे आप लोग को अश्ट पस्ट दिखने लगें, तो बताएए कौन सा इसका अंसर सही होगा, तो इसमें आपसन जो सही होता है, वो आपका फर्ष्ट हो जाएगा, जो कि लाड कैनिंग के सासन के दौरान जो है, भारत इस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से जो है, अस्थानांतित करके, ब्रिटिस कराउन को सौपी गई थी, आपसन फर्ष्ट इसका सही हो जाए होई नहीं, तो कौन से जो देश हैं दो जो आपसन में आपके लिखे गए हैं और वहाँ से करकर देखा होकर गुजरती है, यही इस प्रिश्ट में पूछा जा रहा है, तो उसमें वह देश हो जाएंगे, आपके भारत और सौदी अरब यही से जो है, आपका करके देखा ह कर गुजर्टी है इन्हीं दो रेखाओं इन्हीं दो देशों से जिसमें पाकिस्तान से नहीं होकर गुजर्टी है और इरान और भारत से भी नहीं भारत तो गुजर्टी है लेकिन इरान से नहीं गुजर्टी है इसलिए आपसन जो है सही नहीं होगा ठीक है तो चलिए अगल ब्रादेश वरा मंदिर कि सर्राज में इस्थित है फर्ष्ट आप्सन कमेंट करके बताईए इसका काउल साइंसर है मिला के आपको लोग मिलान करके बताईए उसके बाद हम मिलान करवाते हैं चलिए मिलाते हैं तो फर्ष्ट आप्सन जो हो जाएगा वो यह मंदिर जो है ब्रादेश सवरा मंदिर आपका राजस्थान में इस्थित है आप्सन फ़ोर के साथ इसको चौट्थीक आप्सन के मिलाएंगे उसके बाद दिलवारा मंदिर तो दिलवारा मन नहीं एक मिनट इसमें ये मंदिर जो है दूसरे तमिन नाडू में इस्तित है ब्रहदेव सर्वरा मंदिर जो है यह क्या कहते हैं तमिन नाडू में हैं और उसके बाद दिलवारा मंदिर राजस्थान में हो जाएगा आपका लिंग राज मंदिर औरीशा में है ठीक उसके हम पी गृफ्याउप मैंूनेंट जो कि करनाटक में इस्थित है सभी मिलान कर लिये हम लोग चलिए देखते हैं कौन सापसं इसका राइच होगा तो इसमीं आपसंट नमबर जो आप का सही होगा वह दी आपसंट सही हो जागा दो चार एक तीन से हम लोग मिलान किये हैं आपसन नमबर इसका डी सही होगा ठीक है चलिए अगले परिष्ट पचासमों को देखते हैं तो पचासमे परिष्ट में पूछा जा रहा है मानों के मानों में निम्लिकितत की परचूरता किसकी होती है आइरन की आकसीजन की कारवन की या नाइट्रोजन की तो मानों सरीर की अंदर जो सबसे अधिक परचूर मात्रा में पाया जाता है वो आकसीजन पाया जाता है आपसन नमबर इसका भी जो है बिरकुल राइट एंसर होगा तो आज हम लोग यहाँ पे 25 परचूरों को सालब कर लिए है तो 25 परचूर में आपके कितने परचूर सही हुए कमेंट करके आप लोग बताएंगे और अपने दोस्तों को भी वीडियों को सेर करें जिससे कि उनको भी लेग पाल भरती परिच्छा से संबंदित जो है यह टेस्ट जो है उपलब दो सके जिससे उनको भी परिच्छा में थोड़ा मदद मिल सके तो चलिए मिलते हैं अगले प्रेक्टिस के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद